इस वीडियो में हम आपको ashish vidyarthi की जिंदगी के कुछ अनछुए पहलुओं के बारे में बताने जा रहे हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि ashish vidyarthi ने 25 मई के दिन 57 साल की उम्र में अपनी दूसरी शादी कर ली। उन्होंने गुवाहाटी की रहने वाली फैशन डिजाइनर और बिजनेस वुमेन rupali barua से शादी की है। इससे पहले आशीष ने एक्ट्रेस शकुंतला बरुआ की बेटी राजोशी बरुआ से शादी की थी, लेकिन पिछले साल दोनों का तलाक हो गया था। हाल ही में ashish vidyarthi ने अपनी एक्स वाइफ पीलू यानी राजोशी के साथ अपने रिश्तों पर खुलकर बात की। उन्होंने बताया कि तलाक लेने से पहले दोनों ने अपने रिश्ते को बचाने की बहुत कोशिश की। इतना ही नहीं, उन्होंने प्रोफेशनल्स की मदद भी ली। इंडिया टुडे को दिए इंटरव्यू में आशीष ने पीलू के साथ अपनी शादी के जीवन में 22 साल की अद्भुत जर्नी को खुलकर बताया। उन्होंने कहा, हमने कई सालों तक सभी जिम्मेदारियों को निभाया, लेकिन पिछले कुछ सालों में हमने महसूस किया कि हम अपना भविष्य एक दूसरे से अलग देख रहे थे। बातचीत के दौरान आशीष ने कहा, हम बहुत बातें करते थे, इसलिए एक पॉइंट पर आकर हमने अपने बीच की दूरियों का पता लगाया। हम दोनों उस सिचुएशन को मैनेज नहीं कर पा रहे थे। हमें महसूस हुआ कि अगर हमने इस रिश्ते को थोड़ा भी और समय दिया तो हमारे बीच लड़ाइयां होंगी, मायूसी होगी और एक दूसरे से नाराजगी होगी। हमने इस बारे में बहुत सोचा और बातचीत भी की। हमने प्रोफेशनल्स की भी मदद ली। हमने पूरे एफर्ट्स लगाए, लेकिन हमने पाया कि इस रिश्ते पर कुछ भी काम नहीं कर रहा था। हम दोनों बैठे और इस बारे में बात की। उस वक्त एक पॉइंट आ गया था जब मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी, क्योंकि हमने अपने रिश्ते को बचाने के लिए तहे दिल से कोशिश की थी। आशीष ने बताया कि तलाक के बाद वो क्लियर थे कि उन्हें लाइफ में नया पार्टनर चाहिए। इस बारे में उन्होंने अपनी एक्स वाइफ से खुलकर बात भी की थी। उन्होंने कहा, मैं बहुत क्लियर था कि मैं अकेले नहीं रहना चाहता था, मुझे साथ चाहिए था और उस सुख में आड़े कोई क्यों आएगा जो मनुष्य को मिलना चाहिए, वो सिक्योरिटी, वो कंपेनियनशिप जो हर किसी को चाहिए होता है। आशीष ने कहा, मैंने पीलू को बता दिया हम उस डिवोर्स से गुजर रहे थे। मैंने उन्हें बताया कि मैं ये शादी करना चाहता हूं। मैंने उन्हें समझाया कि मैं किसी और के साथ अपना भविष्य बिताना चाहता हूं। तब उन्होंने मुझसे कहा कि मैं भी अपनी जिंदगी को अलग देखना चाहती हूं। मुझे लगा बिल्कुल हमें ऐसा करना चाहिए। यहाँ दो लोग थे और दोनों ही अपनी जिंदगी अलग अलग देखते थे। एक अध्याय के पूरा होने के बाद हमने दो अलग अलग रास्तों को चुन लिया। आशीष ने बताया कि यह फैसला उनके परिवार में काफी दर्द लेकर आया। वो बोलते हैं, पीलू और हमारे पास हमारी शादी की कई खूबसूरत यादें हैं। मैं पीलू को सिर्फ अपने बेटे की मां के तौर पर ही नहीं देखता, बल्कि वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी हैं। और अगर आपको लगता है कि मैं उनसे बिना दर्द के अलग हुआ हूं तो ऐसा नहीं है। ये सिर्फ मेरे लिए ही नहीं बल्कि पीलू और हमारे बेटे के लिए भी बहुत मुश्किल था। पर फिर ये फैसला आपको ही लेना होता है कि आपको दुख के साथ रहना है या उससे आगे बढ़ना है। इससे पहले हिंदुस्तान टाइम्स को दिए एक इंटरव्यू में पीलू ने आशीष की दूसरी शादी पर अपना रिएक्शन दिया था। उन्होंने कहा था, लोग एक ही स्टीरियोटाइप से बंधे हुए हैं कि दो लोग जब अलग होते हैं तो दोनों के बीच मार पिटाई और गाली गलौच ही होती है। कभी कभी दो लोग शांति और खूबसूरती से जीने के लिए भी अलग होते हैं। वाकई बदलते समय के साथ इंसानी रिश्तों की परिभाषाएं बदल रही हैं और शायद आने वाला समय हमें यह बताने वाला है कि सुख की नई परिभाषा क्या हो सकती है। क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? आप इस विषय पर अपनी जो भी राय रखते हो इस वीडियो के नीचे हमारे साथ शेयर कर सकते हैं।